Hello students, welcome to my channel. So our today's topic is image formation by spherical mirrors. Previous video में हम लोगों ने spherical mirrors and its types देखा था। उसके अलावा हम लोगों ने स्फेरिकल मिरर से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस एंड टर्म्स को देखा था और उसके अलावा साइन कन्वेंशन को भी कंसिडर किया था कि किस तरीके से स्फेरिकल मिरर्स के लिए हम लोग ऑब्जेक्ट इमेज इनकी डिस्टेंस एंड हाइट को कंसिडर करते हैं, उनको हम लोग पॉजिटिव कब लेंगे, उनको हम लोग नेगेटिव कब लेंगे, ये सब कुछ हम लोगों ने देखा था। तो आज के वीडियो में हम लोग देख रहे हैं उन्हीं स्फेरिकल मिरर्स के लिए इमेज फॉर्म करना, यानी कि स्फेरिकल मिरर से अगर हमें इमेज फॉर्म करनी हो तो किस तरीके से होगा, कौन-कौन से रूल्स हैं और ऑब्जेक्ट की अलग-अलग पोजीशन के लिए हम लोग इमेज की पोजीशन को देखेंगे, कैसी इमेज बनेगी, इमेज की प्रॉपर्टी को भी हम लोग देखेंगे कि ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में इमेज जो है वो इनलार्ज बनती है या शॉर्ट बनती है, या फिर इमेज की पोजीशन कैसी होगी ऑब्जेक्ट की पोजीशन के अकॉर्डिंग। तो ये किस किन किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, रे डायग्राम कैसे बनाते हैं और रे डायग्राम बनाने के रूल्स क्या है, ये सारा सब कुछ इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ रे डायग्राम बनाने के कुछ रूल है एक तरीके से, तो वो रूल हम लोग देखेंगे। Formation of image by spherical mirrors. To find the position of image we can take any two ray originating from object. तो हम लोग को अगर कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और उस ऑब्जेक्ट की अगर हम लोग इमेज बना रहे हैं तो इमेज फॉर्म करने के लिए एटलीस्ट टू रेज अपने पास में होनी चाहिए, यानी कि ऑब्जेक्ट से हम कम से कम टू रे जो है वो कंसिडर करेंगे ताकि वो जो रे है दोनों वो जहाँ जिस पॉइंट पर मिलेगी उस पॉइंट पर हम इमेज की पोजीशन को मानेंगे। तो एटलीस्ट टू, टू रे जो है हम कम से कम कंसिडर करेंगे ऑब्जेक्ट से। After reflection from mirror these rays determines the position of image, और यही जो रेज होंगी वही रिफ्लेक्शन के बाद इमेज की पोजीशन को डिटरमाइन करेंगी। The incident ray which is parallel to principal axis pass through the focus in concave mirror और seems to be coming from focus in convex mirror after reflection from spherical mirror. तो फर्स्ट रूल क्या है? फर्स्ट रूल और बहुत, ये रूल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ इन्हीं रूल के बेस पर हम चाहे वो कॉन्वेक्स मिरर हो या कॉनकेव मिरर हो, उनके लिए हम लोग इमेज जो है वो फॉर्म करेंगे, किस, चाहे ऑब्जेक्ट किसी भी पोजीशन पर रखा हो, बस इन्हीं कुछ बेसिक रूल की वजह की हेल्प से ही हम लोग इमेज को फॉर्म करेंगे हमेशा हमेशा। तो फर्स्ट रूल है इसका कि अगर प्रिंसिपल एक्सेस, तो देखो ध्यान रहना चाहिए आपको, ये सारी टर्म्स जो है वो पता होनी चाहिए। अब जैसे, क्योंकि अब आगे हम लोग क्या करेंगे, जैसे डायरेक्ट वर्ड यूज़ करेंगे प्रिंसिपल एक्सेस ये वो फोकस वगैरह, तो आपको पता ही नहीं होगा क्या है प्रिंसिपल एक्सेस क्या है फोकस। इसीलिए पहले हम लोगों ने ये सारे टर्म्स को देखा था कि ये जो टेक्निकल वर्ड्स हम लोग यूज़ करते हैं ये एक्चुअल में है क्या चीज़। अदरवाइज़ अगर डायरेक्ट टॉपिक पर हम लोग आ जाते और तो आप लोगों को पता ही नहीं है प्रिंसिपल एक्सेस क्या है, तो फिर आपके ये सारी लैंग्वेज जो है वो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो पहले आप लोग को वो सारे टर्म्स साइन कन्वेंशन बहुत अच्छे से आने चाहिए। अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ प्रीवियस वीडियो पहले ज़रूर देख लेना। स्फेरिकल मिरर्स टू टाइप के, कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव किस तरीके से हम लोग लेते हैं, इनकी प्रॉपर्टी क्या है, किस तरीके का इनका इमेज होती है, तो ये सारा सब कुछ आप प्लीज़ ज़रूर देख लो। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि अगर प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल अगर लाइट रेज आ रही हैं तो वो हमेशा कहाँ पर, किस पॉइंट से निकलेंगी, फोकस पॉइंट से ही निकलेंगी। अगर बात करें कॉनकेव की तो वो फोकस से ही निकलेंगी। अगर कॉन्वेक्स की बात करें तो वो कॉन्वेक्स मिरर उनको इस तरीके से फैलाएगा कि वो फोकस पॉइंट से आती हुई ही प्रतीत होंगी, यानी कि पीछे अगर उनको बढ़ाएंगे तो वो फोकस पॉइंट पर ही जाकर मिलेंगी, ठीक है। लेकिन ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट रूल है कि अगर प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल आ रही है, ठीक है, तो प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल आ रही है तो फोकस पर ही जाएंगी, ठीक है। तो ये तो हो गया इसका first rule. Second rule, the incident ray passing through focus become parallel to principal axis after reflection from spherical mirror. यानी कि अगर कोई भी, अब इसका अपोजिट है ये, अगर कोई भी लाइट रे जो है वो फोकस से अगर आ रही है, ठीक है, जो मिरर है उस पर आती है, फोकस से आती है, फोकस पॉइंट जो है उससे अगर आती है तो वो उससे रिफ्लेक्ट होने के बाद, मिरर से रिफ्लेक्ट होने के बाद प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल हो जाएगी। The incident ray passing through centre of curvature return back on the same path after reflection from the spherical mirror. तो अगर बात करें सेंटर की, जो सी होता है, यानी कि जो पूरा स्फेयर होता है जिसका पार्ट है स्फेरिकल मिरर, उसका जो सेंटर होता है सी, जिसको सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। तो कोई भी लाइट रे जो है वो अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से अगर आ रही है मिरर के ऊपर तो रिफ्लेक्शन के बाद वो वापस उसी पाथ से होकर जाएगी, ठीक है। तो सेंटर से आने वाली जो लाइट रे है वो वापस से सेंटर से ही होकर निकल जाएगी, ठीक है। सेम उसी पाथ पर, जिस पाथ से आई है उसी पाथ पर वापस लौट जाती है। देखिए अब यहाँ पर लाइट रे जो है, फर्स्ट डायग्राम ए डायग्राम जो है वो कॉन्वेक्स मिरर का ले रखा है, तो इसके अंदर लाइट रे जो है वो देखो यहाँ पर ये जो प्रिंसिपल एक्सेस है यहाँ उस प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल लाइट रे आ रही है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ से क्या होगा, ये देखो यहाँ पर टकराई है इससे और टकराने के बाद इधर लौट गई है, ठीक है, यानी कि रिफ्लेक्शन हो गया। ये दूसरी लाइट रे जो है ये भी यहाँ पर इससे टकरा कर यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो जाता है। उसके बाद देखो इनको पीछे जब मिलाएँगे तो यहाँ पर ये फोकस पर मिल रही हैं। और इस वाले डायग्राम में अगर हम लोग देखें तो लाइट रे जो देखो यहाँ पर ये प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल आ रही हैं और यहाँ पर पीछे की साइड में फोकस पर मिलती हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन। फर्स्ट पॉइंट जो था हमारा, if two rays meet at a point after reflection a real image is formed. अगर कोई भी दो रे जो है वो एक पॉइंट पर मिलती हैं तो वो रियल इमेज होगी। अगर जो रे है वो पॉइंट पर नहीं मिलती है, हम लोग को मिलानी पड़ती है पीछे डॉटेड लाइन से, यानी कि उसकी वर्चुअल इमेज बनेगी। अगर ऐसा है कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं, मिलती नहीं है, यानी कि जब जब उनको हम लोग मिलाते हैं पीछे डॉटेड लाइन से, जब देखो कॉन कॉन्वेक्स मिरर के लिए जनरली वो स्प्रेड कर देता है ना सारी लाइट रे को, तो हम लोग हमेशा मिरर के पीछे की साइड डॉटेड लाइन से उनको मिलाते हैं, तो वो सारा जो इमेज होगी वो होगी virtual image. The real image is inverted while the virtual image is erect. Real image जो होती है वो इन्वर्टेड होती है, यानी उल्टी होती है, और वर्चुअल इमेज जो है वो इरेक्ट होती है, यानी कि सीधी होती है। अब देखो यहाँ पर एक हम लोग को टेबल दी हुई है अलग अलग पोजीशन के लिए, अलग अलग पोजीशन के लिए ऑब्जेक्ट की हम लोग इमेज जो है वो कैसी बनेगी वो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखिए इस टेबल के थ्रू आप काफ़ी आसानी से देख पाएँगे। अगर इन्फिनिटी पर है, ठीक है, बहुत दूर कहीं जो लाइट रे सॉरी बहुत दूर कहीं ऑब्जेक्ट अगर है, यानी कि हम लोग पता नहीं है कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है, अगर इस तरीके की है, ठीक है। इन्फिनिटी यानी कि वेल डिफाइंड नहीं है। इन्फिनिटी वो पॉइंट होता है जो कि डिफाइंड नहीं है बहुत दूर कहीं। तो अगर इतनी दूर से कोई अगर लाइट रे आ रही है तो देखिए इस डायग्राम के अंदर बहुत दूर से कहीं से ये लाइट रे आ रही है यहाँ। तो देखिए यहाँ से काफ़ी दूर से ये लाइट रे इसके ऊपर आ रही है। और क्या होगा, अब देखिए हम लोगों ने क्या कहा था, एक तो आ रही है यहाँ सेंटर से और एक आ रही है फोकस से, ठीक है। तो जो सेंटर से आएगी वो तो वापस सेंटर पर ही चली जाएगी, ठीक है। देखो यहाँ पर ये जो सेंटर से आ रही है ये वापस उस सेंटर से ही वापस लौट जाएगी, क्योंकि हम लोगों ने ये रूल पढ़ा था ना कि सेंटर से आने वाली लाइट रे जो है वो वापस उसी पाथ पर वापस लौट जाएगी। तो ये सेंटर से आने वाली लाइट रे सेंटर से ही वापस लौट जाएगी। और दूसरी जो लाइट रे है वो, क्योंकि हम लोग जिन पॉइंट्स के बारे में जानते हैं ना, हम लोग लाइट रे उसी से ही लेके जाएँ ताकि रे डायग्राम हमारे लिए बनाना आसान हो। कुछ पर्टिकुलर रूल्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग ही ये रे डायग्राम बनाए जाते हैं। तो दूसरी ऐसे ही किसी पॉइंट से हम लोग लाइट रे नहीं लेके जाएँगे, क्योंकि अगर ऐसे ही किसी पॉइंट से ले जाएँगे तो हम लोग किस तरीके से उसके लिए इमेज फॉर्म करेंगे, कहाँ पर जाएगी वो लाइट रे, उसको रे डायग्राम में हम लोग नहीं बता सकते हैं, उसके लिए फिर इमेज फॉर्म नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पर दूसरी जो है देखो यहाँ से फोकस से जा रही है, ये फोकस से गई यहाँ पर, और फोकस से जाने वाली हमेशा पैरेलल हो जाती है, तो इस तरीके से ये पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों लाइट देखो ये इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर मिलेंगी और यही वो पॉइंट होगा कहाँ पर मिली है, फोकस पर ही मिलेंगी हमेशा, ठीक है। अगर इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट रखा है तो इमेज हमेशा फोकस पर ही बनेगा। तो ये देखो यहाँ फोकस पर मिल जाती है और इस तरीके से इसकी जो है स्मॉल साइज की एक और इमेज मिल जाएगी फोकस पर। तो कैसी एक्चुअल में मिल रही है दोनों, तो रियल है, इन्वर्टेड है, वेरी स्मॉल एट फोकस। तो रियल तो है ही और इन्वर्टेड है क्योंकि उल्टी हो गई। देखो एक्चुअल में इमेज हमेशा ऐसे होती है। तो ये जो ऊपर वाली जो है यानी कि इसका जो हेड है वो तो देखो नीचे आ गया और जो इसका टेल है वो यहाँ पर ऊपर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये ऑपोजिट हो जाएंगे यहाँ। तो real, inverted, small at focus. Second हम लोग देख रहे हैं बिटवीन इन्फिनिटी एंड सी, अगर इन्फिनिटी और सी के बीच में, तो देखो यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट हम लोगों ने ले रखा है यहाँ, ठीक है। तो ये इन्फिनिटी यानी कि इधर कोई पॉइंट जो है इस पूरी लाइन के अंदर इधर की साइड, और सी, इस सी पॉइंट के बीच में यहाँ पर हम लोगों ने दी है, तो उसके लिए कहाँ पर बन रही है देखो हम इमेज जो है वो सी और एफ के बीच बनती है इसके लिए। तो देखो यहाँ से एक लाइट रे तो पैरेलल हम लोग लेके गए हैं, और पैरेलल जो जाएगी वो किससे निकलेगी, फोकस से निकलेगी, और एक जो है वो सी से लेकर गए हैं तो सी पर ही वापस लौट जाएगी। तो यहाँ पर ये जो लाइट रे है यहाँ पर हमारे पास में मिलेगी, ठीक है। तो ये इसकी वजह से हमें इमेज मिल गई है। कहाँ पर मिली है, सी और एफ के बीच में, और ये कैसी होगी, real inverted very small between F and C, F और सी के बीच में इसकी इमेज मिल जाएगी। एट सी, सी पर अगर ऑब्जेक्ट हो तो देखो यहाँ पर अगर सी पर ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी इमेज जो है वो सी पर ही मिलेगी हमेशा, real inverted and same size, C, C पर ही मिलेगी और सेम साइज की मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर ये डायग्राम देखिए, ये हमारे पास में ऑब्जेक्ट है, तो एक तो हम लोगों ने फोकस से लेके गए हैं, फोकस से लेके गए हैं तो पैरेलल हो जाएगी, और एक सीधी जो पैरेलल लेके जाएँगे वो फोकस से निकलेगी, और ये दोनों मिलेंगी कहाँ, इस यहाँ पर इस सी पॉइंट पर ही मिलेंगी, तो इसकी और सेम साइज की इमेज बनेगी, ठीक है। उसके बाद है next between F and C, F और सी के बीच में अगर ऑब्जेक्ट हो तो देखिए यहाँ पर एफ और सी के बीच में ऑब्जेक्ट है, यहाँ एफ और सी के बीच में अगर ऑब्जेक्ट होगा तो ये पैरेलल गया, पैरेलल एफ फोकस से निकल जाएगी यहाँ पर, ठीक है, और जो फोकस से गया वो पैरेलल हो जाएगी, तो यहाँ पर इसकी इमेज मिलेगी हमें between C and infinity, C और इन्फिनिटी के बीच में रियल इन्वर्टेड मैग्नीफाइड यानी कि थोड़ी सी बड़ी, ऑब्जेक्ट से बड़ी। देखो यहाँ पर ऑब्जेक्ट स्मॉल है और इमेज जो है वो बड़ी है, तो इससे बड़ी बनेगी, और कहाँ बनेगी, सी और इन्फिनिटी के बीच। देखो यहाँ पर आपने अगर ध्यान दिया हो तो देखिए यहाँ जो इन्फिनिटी और सी के बीच में जो ऑब्जेक्ट था उसके लिए इमेज जो है वो एफ और सी के बीच में बनी थी, और एफ और सी के बीच में जो ऑब्जेक्ट है उसके लिए इमेज सी और इन्फिनिटी के बीच बन रही है। फोकस पर अगर ऑब्जेक्ट होगा तो यहाँ पर फोकस पर अगर ऑब्जेक्ट होगा तो इन्फिनिटी पर उसकी इमेज बनेगी। देखो इस तरीके से फोकस पर ऑब्जेक्ट है, एक तो यहाँ से ये सीधा गया है, इस तरीके से लेके जाएँगे कि सेंटर से होता हुआ वापस आ जाए, तो सेंटर से होता हुआ जाएगा अगर तो सेंटर से होता हुआ ही आ जाएगा, और जो फोकस से जाएगा वो यहाँ से जो पैरेलल जाएगा वो फोकस से होता हुआ आएगा, तो यहाँ पर जो इसकी इमेज है वो कहीं इन्फिनिटी पर मिलेगी। देखो ये सेंटर से जाने वाला सेंटर पर वापस आ जाएगा, पैरेलल जो जाएगा वो फोकस से आएगा, तो यहाँ पर दूर कहीं इन्फिनिटी पर इसकी इमेज हमें मिलेगी। तो ये भी देखिए इसके लिए भी ऑपोजिट है, जो इन्फिनिटी से आया था उसके लिए फोकस पर मिल रही थी और जो फोकस पर है उसके लिए इमेज इन्फिनिटी पर मिलेगी। फिर इसका लास्ट पॉइंट है हमारे पास में बिटवीन एफ एंड पी, यानी कि फोकस और पोल के बीच में अगर हो, ठीक है, तो ये एक सिर्फ और सिर्फ पॉइंट होता है कॉन्केव मिरर के लिए जहाँ पर उसकी वर्चुअल इमेज हमें मिलती है। तो देखिए एफ और पी के बीच में यहाँ ऑब्जेक्ट अगर हम लोग ले लेते हैं, ठीक है, बहुत पास अगर कॉन्केव मिरर के पास में अगर ऑब्जेक्ट होगा बहुत पास, तब सिर्फ और सिर्फ उसके लिए वर्चुअल इमेज मिलती है, अदरवाइज हमेशा हमें रियल इमेज ही मिलती है। तो यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट रखा है और इसके लिए देखो ये एक लाइट रे तो पैरेलल लेके गए हैं, पैरेलल लेके गए हैं तो किससे निकलेगी, फोकस से निकलेगी, और एक जो है वो इस तरीके से लेके जाएँगे ताकि सेंटर से निकल जाए। तो ये यहाँ पर कभी नहीं मिलेंगी, दूर हट रही हैं, तो पीछे मिलाएँगे तो यहाँ पर हमें मिलेंगी ये मिरर के पीछे की साइड, ठीक है। तो इस तरीके से एक सिर्फ और सिर्फ यही एक केस होता है जब हमें virtual erect and very large behind the mirror image मिलेगी, ठीक है। तो कॉन्केव मिरर के लिए सारे पॉइंट जो है इमेज फॉर्मेशन के हो चुके हैं। I hope कि आप लोगों को समझ में आया। कॉन्वेक्स मिरर के लिए नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसके अंदर हम लोग इमेज फॉर्मेशन देखेंगे। I hope कि आप लोगों को समझ में आया है। अगर समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आगे की क्लास की नोटिफिकेशंस डायरेक्ट आपके फ़ोन पर आ जाएं। Thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को अपने और भी जो साथ में स्टूडेंट्स हैं उनके साथ में शेयर करो ताकि सबको इसका फ़ायदा हो सके।